Hi everyone, hope you are doing well. जैसे आपको पता है, today's video is part of our famous subscriber strategy series where we will be sharing the trading system provided by our subscribers. अगर आपको भी आपकी strategy शेयर करना है लोगों से और उसका रिजल्ट भी देखना चाहते हो तो आप हमें मेल कर सकते हो अपना सेटअप का नाम और पूरा डिटेल्स। उसके साथ भी आपको जो भी क्रेडिट्स लगेगा वो भी दे दो, जैसे इंस्टा आईडी एक्सेट्रा। तो मैं उसको वीडियो में और उसके डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। और बहुत टाइम हो गया हमें कोई Swingtrading strategy डाले हुए, और ये strategy भी Swingtrading ही है, तो सोचा चलिए अपने Swingtrading भाइयों और उनकी बहनों के लिए डाल देते हैं।
बड़ा हरामी हो बेटा।
और एक चीज़ बताना भूल गया, अगर रिजल्ट अच्छा हुआ तो क्रेडिट्स दे दूंगा, और let's say कि रिजल्ट अच्छा नहीं रहा तो don't worry, I will not mention your name in the video unless you want me to. और अगर आपको अनोनिमस रहना है तो भी मैं नाम नहीं लूँगा। हम ऐसे ही वीडियो बना के हमारी trading कम्युनिटी को बड़ा कर सकते हैं। I appreciate लोग ऑलरेडी इसमें कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो आज का strategy हमारे Subscriber Om Mahajan की तरफ से है। उन्होंने मुझे ये बताया था कि ये strategy उन्होंने बहुत सारी परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन करके बनाया है और अच्छा काम कर रहे हैं उनके लिए, इसलिए वो हमारे ऑडियंस के साथ शेयर करना चाहते हैं। So today we are going to back test another strategy which is called as 5% strategy from a subscriber mister Om Mahajan. So जैसे मैंने पहले बोला, this is a Swingtrading strategy. So हम इसको सिर्फ बाई के लिए टेस्ट करेंगे स्टॉक्स में। तो इंट्रो के बाद हम strategy पे चलते हैं, जहां हम 5% strategy provided by mister Om Mahajan को टोटल 100 टाइम्स टेस्ट करेंगे इन फॉलोइंग स्टॉक्स और चेक करेंगे कि कैसे काम करता है। So hi everyone, this is Praneet from Trader Insight. Let's start the video. सबसे पहले हम trading व्यू ओपन करेंगे। अब टाइम फ्रेम को 1 डे कर देंगे। इसके बाद हम यहाँ पर ऊपर इंडिकेटर में क्लिक करेंगे और एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज सर्च करेंगे, तो ये बिल्ट इन वाला आ जाएगा, तो इसको हम दो बार ऐड कर देंगे। अब ये पहले वाला ema के सेटिंग्स में जाएंगे और लेंथ को 9 करेंगे। फिर इसके स्टाइल में कलर को चेंज करके ग्रीन कर देंगे और इसका थिकनेस बढ़ा देंगे और ओके कर देंगे। अब सेकेंड ema के सेटिंग्स ओपन करेंगे और इसके लेंथ को 21 कर देंगे। फिर इसके स्टाइल में जाके कलर को रेड कर देंगे और थिकनेस बढ़ा देंगे। अभी वापस ऊपर इंडिकेटर में क्लिक करो और सुपर ट्रेंड सर्च करो, तो एक बिल्ट इन वाला आ जाएगा, उसे हम ऐड कर देंगे। इसके बाद हम सेटिंग्स में जाएंगे और ATR के लेंथ को 14 और फैक्टर को 2 कर देंगे। सो हो गया सेटअप रेडी। चलिए रूल्स फॉर बाय एंट्री देखते हैं।
First super trend should be green, फिर nine E M A should cross about twenty one E M A. जैसे यहाँ देखिए, यहाँ पर सुपर ट्रेंड ग्रीन है और जस्ट यहाँ पर क्रॉस ओवर भी हुआ है। सो ये हमारे लिए ट्रिगर कैंडल बन जाएगा। So entry would be at the open price of the next candle. Stop loss would be five percent of the stock price. हाँ, यहाँ पर जब आप ये टूल यूज़ करते हो ना, तो आपको इधर नीचे देखिए परसेंटेज दिखेगा। तो जैसे ही ये फाइव परसेंट हो जाएगा, हमें उधर अपना स्टॉप लॉस रखना है। और टारगेट इसमें टू टाइप के हैं। First target when price crosses five percent, that is one is to one risk reward ratio. जब ये होगा तब आपको अपना stop loss cost to cost लाना है और पार्शियल प्रॉफिट बुक कर लेने का। अब target two, when twenty one E M A crosses nine E M A from below और super trend becomes red. Basically target two, जैसे ही आपका कोई भी एक इंडिकेटर नेगेटिव साइन देना चालू करेगा ना, तब आपको एग्जिट करना है। टेस्टिंग के लिए कोई भी इंडिकेटर जब भी नेगेटिव हो जाएगा ना, तो हम उस दिन का क्लोजिंग प्राइस को कंसिडर करेंगे। I hope ये क्लियर है। चलिए अब एग्जाम्पल्स देखते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ सुपर ट्रेंड ग्रीन है और जस्ट यहाँ nine E M A twenty one E M A को क्रॉस करके ऊपर गया है। सो नेक्स्ट डे के ओपन प्राइस पे हम एंट्री लेंगे। स्टॉप लॉस हम यहाँ पर फाइव परसेंट पे रख देंगे और फर्स्ट टारगेट यहाँ पर देखिए, जैसे हमारा one is to one risk reward हो जाएगा वहाँ पर हम बुक कर लेंगे। इसके बाद हम हमारा स्टॉप लॉस को कॉस्ट टू कॉस्ट में लाएँगे और टारगेट टू का वेट करेंगे। That is, जैसे ही कोई भी एक इंडिकेटर नेगेटिव सिग्नल दे, जैसे यहाँ देखिए, यहाँ सुपर ट्रेंड रेड हुआ है, सो हम इसके क्लोज पे एग्जिट कर लेंगे और this example was a win. चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ सुपर ट्रेंड ग्रीन है और यहाँ पर nine E M A twenty one E M A को क्रॉस करके ऊपर गया है। सो हम इसके नेक्स्ट डे के ओपन प्राइस पे एंट्री लेंगे। स्टॉप लॉस हमारा फाइव परसेंट रहेगा स्टॉप लॉस और फर्स्ट टारगेट हमारा one is to one risk reward पे रहेगा। But unfortunately this resulted in a loss. कोई बात नहीं, नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ सुपर ट्रेंड ग्रीन है और यहाँ भी nine E M A twenty one E M A को क्रॉस करके ऊपर गया। सो हम इसके नेक्स्ट डे के ओपन प्राइस के ऊपर एंट्री करेंगे, स्टॉप लॉस फाइव परसेंट रखेंगे और फर्स्ट टारगेट जैसे ही one is to one risk reward होगा तब बुक करेंगे। अब अपना स्टॉप लॉस को हम कॉस्ट टू कॉस्ट रखेंगे और सेकेंड टारगेट का वेट करेंगे। That is कोई भी एक इंडिकेटर नेगेटिव सिग्नल दे, बट यहाँ देखिए, यहाँ पर प्राइस वापस हमारे एंट्री प्राइस पे चला गया है। That is our new stop loss. So हम यहाँ पर एग्जिट कर लेंगे। सो ये एग्जाम्पल में हमने पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग किया है। चलिए एक और लास्ट एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ भी सुपर ट्रेंड ग्रीन है और यहाँ नाइन ई एम ए भी ट्वेंटी वन ई एम ए को क्रॉस करके ऊपर गया। सो सेम इसके भी नेक्स्ट डे के ओपन प्राइस पे हम एंट्री लेंगे। स्टॉप लॉस यहाँ पर भी हम फाइव परसेंट रखेंगे और फर्स्ट टारगेट जैसे ही one is to one risk reward हो जाएगा वहाँ पर बुक कर लेंगे, जैसे देखिए यहाँ पर। अब इसके बाद हम अपना stop loss cost to cost पे रखेंगे और टारगेट टू का वेट करेंगे। That is कोई भी एक इंडिकेटर नेगेटिव सिग्नल दे। यहाँ देखिए, यहाँ पर सुपर ट्रेंड रेड हुआ है, सो हम अपना पोजीशन क्लोज कर देंगे।
और देखिए ये एग्जाम्पल में इतना बड़ा मूव मिला है। चलिए I hope ये strategy आपको क्लियर है। मैं जानबूझ के इतने सारे एग्जाम्पल कवर कर रहा हूँ ताकि आपको कोई डाउट ना हो। तो इस strategy को टोटल हम 100 टाइम्स टेस्ट करेंगे और इसका असली win rate चेक करेंगे। I let you know the full result after the test. चलिए रिजल्ट देखते हैं। So the test are over. जैसे आप देख सकते हो total number of trade was 100, उसमें से 58 are win and 42 was loss. So win rate हुआ 58%। Total gain in an account was 30.48% और max drawdown is minus 5.61%। Continuous win in a row is 8 और continuous lose in a row is 7। Total duration of the test was 81.3 months. So जैसे आप देख सकते हो strategy is profitable. 30.48% gain in 81.3 months test duration is quite good. Drawdown भी कम है which is minus five point six one percent. Obviously इस strategy को और अच्छे से ऑप्टिमाइज किया तो बहुत प्रॉफिटेबल हो सकता है। उन्होंने ये भी बोला था कि आप अगर एडीएक्स को यूज़ करते हो इसके साथ तो इसका प्रॉफिटेबिलिटी इंप्रूव हो सकता है। आपको स्क्रीन पे उनका पूरा मेल दिख रहा होगा, अगर आपको कुछ डाउट रहेगा तो आप ये पढ़ सकते हो। सो कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि आपके क्या पॉइंटर्स है और ऑब्जर्वेशन है इस strategy के ऊपर। I would say with few modification like better risk reward ratio और ऑप्टिमाइजेशन किया तो strategy would do wonders. Anyways, kudos to mister Om Mahajan for sharing this strategy with us. आप भी आपकी strategy हमें शेयर कर सकते हो स्क्रीन पे दिखाए गए ईमेल आईडी पे, अगर आपको आपका रिजल्ट देखना है तो। एज ऑलवेज जैसे मैं आपको बोलता हूँ, सीधा मेरी बात या किसी की बात आपको ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना है। हर strategy को आपको पहले खुद टेस्ट करना है और फिर डिसाइड करना है कि ये strategy कैसे काम करता है। So I'll add the strategy in the Google Sheet, link in the description, and this takes the 11th position in the list. You can check the list and review or rewatch any specific strategy you like. So guys, if you like the video, please support us by subscribing to the channel and hitting the bell notification, and do like the video and share the video. और अगर आप हमको सपोर्ट करना चाहते हो तो UPI ID आपके स्क्रीन पे होगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में मैं ज़ीरोधा का लिंक भी डाल दूंगा, हमसे अकाउंट बना के आप चैनल की थोड़ी हेल्प कर सकते हो। और अगर आपको ये वाली Backtesting Sheet चाहिए तो मैंने इसे ऑलरेडी मेरे चैनल पे शेयर किया है, आपको एक वीडियो सजेस्ट हो रहा रहेगा या लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। प्लीज़ कमेंट में आपके फीडबैक दीजिए और कौन सी strategy आप चाहते हैं कि हम बैक टेस्ट करें अपने फ्यूचर वीडियोज़ में, ये भी ज़रूर बताना। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट देख सकते हो और दूसरी स्ट्रेटजीज के वीडियोज़ भी देख सकते हो। All the social media links will be in the description. Please follow us and show your support. More awesome contents are on the way. So see you next time.